कहते हैं कि नियाए सप्राजिनम्सित अजिकार है आप मुझे जवाब दो और कहो कि तंशेगर जूट बोल रहे हो हमारे भाई कि इन दम्रेगवाल को नियाए क्यों नहीं मिला आप बताओ मुझे मैं इसलिए आता हूं राइस्थान के ओम प्रकास लेकर रहेकर लिखता है सुसाइड नोट में कि मेरा भाई आएगा मुझे नियाए जलाने कि इसलिए आता है चुद्धे करा जा राइस्थान मैं पूशना चाहता हूं आप लाखों की संख्या में जयपूर में कठा हुए थे पता और तो अर्थे की फील को नियाए क्यों नहीं मिला मुझे बताओ मैं जानना चाहता हूं मेरे लोगों लोने रुटा पैसा नहीं तुम्हे थरोगर रुपे से भी ताकद्वर वोट का लिकार दिया तुम चाहों तो यहां के मुख्य मंत्री को हरा के उसकी नाक रगडवा सकते हैं अगर तुम चाहों अगर यह लोग बहुत अच्छे हो और यहां आपके मन मर्जी काम कर रहे नौजवानिया कि तुम बड़े पैमाने पैमीडिया के लोगों चाप नाकल अगर आपके इंदर खुतारी है बताओ कि तुमें मेरे भाई नोजवान बेरुजगार बैठेजरा हाथ उठा के हैं खाका मैं बन कर दिया में चार सो दिन जैल में बन रखा मेरे लोग एक पाई-पाई काई नाका है यह सचाइज देश की और यह प्रदेश की पीदे के लिए मेरे लगों के पाई-देश नाका है यह निकान दाया हुँ परिंदों को पिज्रा से आप बर्ष परिंदों के दिमाग से पिज्रा निकानना पाकी है आपकी हक्रिया तो बहुत दूर के बाता आपकी तरफ पांग उठाने से पहले भी एक हजार बात सोचेंगे लोग यह वाद लिया अगर आप ये कहोगे कि हमने सम्मेदन बुलाए है भाई हमने महापंचात बुलाई ऐसी है कि हमारे आदमी को सीम बना दो मागने से कहने से कोई आपकी आदमी और सीम बनाएगा क्या आपका आएगा कोई रोक नहीं सकता है राजिस्थान में नहीं पूरे भारत में आएगा कुछ दिन की बात है आप देखते जाओ आपका राज आएगा साइट कभी कोई दुनिया में भारत के अंदर चुनाव लड़ने की इच्छा ही ना करें सब खुश हो जाएंगे मेरा माना एक बहुत जरूवी मामला क्योंकि सासन परसासन और मीडिया के लोग भी आँ हैं उनकी जानकारी में देना है कि कल वो इस बात को जरूर लिखे है कि भाई प्रत्वी राज बहरवा जी को क्यों आरे इसमें सेलेक्शन होने के बाद उनको टर्मिनेट किया गया न्यूक क्यों नहीं दे जारी है सरकार इस बात का जबाब दे हाई डाक्टर प्रोबेसा रमेश बहरवा जी को क्यों एप्यों किया गया है सरकार इसका जवाब दे आप मैं आपसे जो बात कहने वाला हूं उस पर आप गोर करें यहां जितने लोग मंच पहें समानी थे उससे ज्यादा समानी थे आप सम लोग जो सामने बढ़ते हैं मेरे नौजवान भाई हमारे समानी थुजूर्ग और यहां जो किसी से कुछ नहीं कहती है मेरी माए बेहने और हमारी छोटी-छोटी बच्चिया उनको बहुत-बहुत धन्यवाद देखो जानको को इनुशाजन को कहता ना कहता बैठ जाओ जिसको जहां जगह मिले मेरी मा करना मैं हम दोगह हो मेरी मेरी बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-धन्यवाद आपका balcony साथियो हम गंगापुर में हैं लैकिन पता नहीं हमारे इ więc नहीं अभी नोजवान, इस आजी से कहना चाहता हूं जो नौजवानों के आधिया बैती है तुम्हें वो दम है कि बड़े से बड़े ताजा साहा का तक्ता पलट कर दो तुम्हें वो दम है कि बंजल मूटिक मट्टी को बिजाओ बना दो तो इसार कमेलों की उलाद हो की तुम्हारे पूरवजनों इस देश में क्या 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 नहीं साथ लो बात करते हैं आपको बताने आया हूं कि गल्ती कहां हो रही है आप मुझसे प्यार करते हैं जो लोग यह पूछते रहते हैं कि जबसे का राइस्तान क्यों आता है वो तो यूपी का है उनको यह बता देना कि वह हमारा नेता नहीं हो हमारा भाई है तो उसका हमारा खूण के रिष्टा है उसमें हमसे वह जो क्या कि अगर आप एलिए खूण के आखरी बूंद में चुकाने परे तो उनका भाई पिछन यह आते गए यह बात बस उनको बता देना वह आ हैं दो यह जिंदकी मरेगा मेरा आपका खून का रिष्टा है मेरा आपका दर्ज का रिष्टा है कि ना गुलामी आप सहना चाहते ना गुलामी मैं सहना साथ चाहता मेरे तो नामी आजादे गुलाम ना पैदा हुआ ना जियूंगा ना भरुगा सब्सक्राइब करना कि नौजवान साथी जिर्फ नारे ना लगाए उनके कंदों पर समाज को तराने की जिम्यदारी है उनको अपने आप को जुका के अपने समाज को अपने कंदे पर बिठा के ताके दर बनाना है और जिसने ठान लिया है जिसने नीदा पटका डाल लिया है उसके उपर और बड़े जिम्यदारी आ गए है कि वो अपने मान सम्मान को और अपने समाज के अधिकारों को नुटने ना दे उसे जुकने ना दे उसे भिकने ना दे उसको हाट ना मनने दे तो मैं बात करना हू तब कि जब हम इस देश में गुलाम हुआ बढ़ता है था चोदा अगर्स पूरी सो से तालिस हम इस देश में गुलाम था गुलाम तो पूरा भारत था लेकिन पूरे भारत के हर सब लोग अधिकारों से मंचित नहीं थी बहुत सारे लोग पादिकारों की अजादी थी पढ़ने की लिकने की घूमने की मकान बना ले की जमीन रखने की खेटी करने की और तमाम तरह के आजादी थी लेकिन जो गुलामों के गुलाम था ये बहुतन समाज के लोग जो आज जाते हो में बढ़के अपनी एकता को काम नहीं कर पा रहे हैं वह तो बदाई जेता हूँ कि आपने जोड़ा आपने स्टी एस्टी की महापंचारत की मुझे बड़ी कुजी हुई मेरे रूप में ये समरोग जन सेकन वहीं से आपने देखा होगा मंगर देश आज़ात हुआ पंदरागर्त 1407 को था 4 Jestो जो गरीब था 5 अगर्त तो गरीब था 14 अगर्त पो जिसके खाते में 100 उर्पय थे 15 अगर्त को भी उसके खाते में 100 उर्पय थे चोदा अगर्थ को जिसके पास एक ड़त जमीन नहीं थी पंद्रा अगर्थ को भी उसके पास एक ड़त जमीन नहीं थी चोदा अगर्थ को जो समाजी के समानता का सिकार हो रहा था पंद्रा अगर्थ को भी वो समाजी के समानता का सिकार हो रहा था वह सब्सक्राइब करने के अज़ादी वह सब्सक्राइब करने के अज़ादी नहीं थी कि कि हम भी सम्मान से पूरे देश में कई घूम सकते हैं हम भी पूरे देश में किसी भी सरकारी जगा पे दूद्रों अधिकार हमें भी है और हम भी पिस्लेरी का पानी पी सकते हैं आप आप से लगवक सो सान से पहले वावा सब मेरे कर आपकर तालाव से पानी पिलाने के लिए मेरे लोगों याद करो अधिए और आज उनके वंसज देखो वावा साम के सविधान की देड़ है कि आज उनके वंसज भिस्नेरी का पानी पी रहे हैं ये अजादी मिली सबी जर्वदी में सब पचास को लेके जो बात मैं आपसे कहना उसमे गोर करना ये आजादी कितने मुकाम तक पहुश पाई और कितने अधिकारों के लिए आपको संघस करना पड़ा लड़ना पड़ा अंदोलन करने पड़े लाच्या खाली बड़ी मुशी बते जहने पड़ी जैसा मैंने आपको बताया कि छबी जन्वजी उन्सों पचास को आजादी सविधार के साथ ये सर्थ रखी गई जो अंतरिन सरकार बनी पंडी देवाल नांद रहरू के देद्व में बिना चुनाव रड़े उस सरकार में वादा किया अभावा साब अमेर्टर से कि जो सविधार में धिकार आपने लिखे हैं जो यो भाग चान में निगिर देखता में जो आपने इनकी तरक्की के लिए बनाई है जो किसानों को सब्सक्राम और भावा साब अमेर्ट के रूप में जो गरीबों को जमीन में इसको चौदी चलंग सिंदी में बाद में करके भी दिखाया वो जमीन रखने का अधिकार जो है वो अंतिम वेक्सिकों भी मिलेगा ये बावा पर ये दावा अबामा साब अमेर्ट कार्णियन पर भरुसा किया लेकिन बावा साब ने अपने बच्चों को भी कुछ कहा वो ये कहा जब उन्होंने पहले हमें वोट का अधिकार दिलाया है उस वोट के अधिकार के खिलाब सब लोग थे कोई कहता था वोट उसको मिलेगी जो लगान देता है कोई कहता वोट उसके मिलेगी जिसका वैपार हो कोई कहता वोट उसके मिलेगी जिसकी जाती नूची हो कोई कहता वोट उसके अधिकार उसको मिलेगा जो पढ़ा लेकिन वाबा साब में कहा क्योंकि वो दूर दर्सी थे उन्हों में का फिर इस देश का लोगत्र मजाब्स बनके रहा जाएगा और चंद लोग फैसला करेंगे कि किसकी सरकार होगी तो बाबा साब कि उनको भरोसा था कि उनके आने मारे पीडिया पड़ लिखके अपनी वोट की ताकत को समझेंगी और वो 21 सदी में जब 2003 शल रहा होगा वो पंचाज करके हाथ पहला के मांगेगी नहीं कि लाव हमें मुथ्खे मंत्री के अपद्दे दो वो ऐसे नहीं मांगी ऐसा भरोसा न कि पन लिखके हमारे लोग समिक्षा करेंगे और अपनी वोट को समय करके भाइचारा बनाके पर देशों में अपना राज में वस्ता जो है लागू करके दिखाएंगे अपना राज लाके दिखाएंगे क्योंकि आरते सविधान में जो अधिकार आपको मिले नोजवान लागू कानूनों को लागू कराने के अगर ताकत किसी के पास है तो वो सत्ता के पास है जिनकी सरकार होती है वो कानून को अपने तरह से लागू कराते हैं और जो नए कानून बनने चाहिए आपके अधिकारों के लिए उनको कानूनों को बनाने की ताकत भी इस पंडाल मे नहीं है वो ताकत भी विदान सभा और लोग सभा के पास है आप लाखर हो कि फिर दो और वोर्ट आपको चालना मिले तो आप कुछ नहीं कर सकते हो पूरे राइस्थान के अहुजब समाज के लोग भी सड़क में खड़े हो जाए तो एक कानून नहीं बना सकते क्योंकि भारते सभाव को लोग सभाव को दिया उनके आने वाली पीड़ी आकलन करेगी क्योंकि वह जानते थे कि जिन लोग के हाद में सकता है वो मेरे लोगों को कुछ नहीं देंगे वो बिल्कुल कुछ नहीं देगे वो तो मेरे जोग को जो अधिकार मारे समिधान में सवच्छित किये हैं वो तो उनको भी चिनने का काम करेंगे समय समय पर उनको भी लूटने का काम करें आज देखो ऐसी हालात है देखो कहते हैं कि न्याए सब्सक्राय जर्मसि नदिकार है आप मुझे जवाब दो और कहो कि तन जेगर छूट बोले हैं हमारे भाई कि इंदर मेगवाल को न्याए क्यों नहीं मिला आप पता हो मुझे जब नया जमसिन अधिकार है तो इंदर मेगवाल को निया दिनाने के लिए आपको अंजोनन क्यू करना प्लारा राजिस्थान में आऊ तका निया जमसिन अधिकार है तो जिदे अदर मेगवाल को तृष म्यारा चाहा हुए मैं इसलिए आता हूं राइस्थां कि उम प्रकाद लेगर रहेगर लिखता है सुसाइड नोट में कि मेरा भाई आएगा मुझे नियाए जिलाने कि इसलिए आता चंजेकर आजा राइस्थां मैं पूशना चाहता हूं आप लाखों की संख्या में जैपूर में कट्था हुए थे बताओ तो अरते की फिल को नियाए क्यों नहीं मिला मुझे बताओ मैं जानना चाहता हूं आपके पंचेक एक अफ़ते बादी मेरी बेहन पूजा को तक्स टुक्रों में जिन्होंने काट रकाँ उस मेहन के परिवाद को यायक परिवार को नह इकता हुखं को कि अन्याए करने पड़ा उसको जलादिया हुए उसको नहीत का मिलता हुज ये मैं जानना चाहता हुआ हुज हो और उनको नiable को छाहता हुझा ञाए करे टीह मेरे लोगों नोने पैसा नहीं तुम्हें तरोग रुपे से भी ताकतवर होट का अधिकार दिया तुम चाहो तो यहां के मुख्यमंत्री को हरा के उसकी नाक रगडवा सकते हैं और तुम चाहो करने दिये आपको और तुम देखना चुनावाएगा मेरी माए पहले हमेठी है देखो मैं नहीं कहा ना चालता लेकिन कहूं ला अभी मुख्यमंत्री में कहा कि वो राशन देंगे आपने सुना ना राशन देंगे घर तक सुना आपने यह भी कास्रेंडर सस्ता करेंगे साड़े चार साल कहां थै मिणी साड़े चार साल अपना देखो राशन भी दिया देखो कि दिनने में मैजदूर किस तरह से अपने घर लोगा इनको देने के लिए पसे नहीं थी मेरे लोगों उनको पेजने के लिए प्रेंट नहीं थी वह अपने बच्छों को अपनी पीट में लागए खून के आशूर होते हैं उनके पैरों में चाले पड़ गए तब को मेरे मैजदूर भाई अपने घरों तक पहुचे हजारों लोग जाते जाते मर गए फूख से अच्रेंग के आगे नीचे आगे हजारों बहने उनकी चंपले घिज गए किस तरह से घर पहुची निर्दई सरकारों ने कुछ नहीं सोचा यहीं देना सरकार के लोग जबाग भूख से मर रहे थे करोना काल में लोग नाउं लगा था तब भी तो इस सरकार यहीं थी अच्छा नहींब हो रहे हैं हुआ है अपने लोगों की तरह बढ़ रहे हैं वो अपने लोगों को ताकत देने के लिए सोच रहे हैं किसले कहा रहा है राशन लेलो यह बताओ जो बाबास पेर शायर बच्चों को खुर्वान करके आपको वोट का अधिकार दिलाया उनको पेचने काम करोगे संंघर्ष को न सब्सक्राइन करूंगे की इच्षा कए आपके भरगा पानी नहीं पेगा और दबाएगा चुनाओं में आखे अब करहाँ-थादी도 चाची ओ और जी दिन चुनाव चला जाएगा मेरे भाईयों मेरी बैनों आप उनके घर जाना वो अंदर बैठ के मना करा देगा कि नेता जी आ नहीं अगर यह लोग बहुत अच्छे हो और यह आपके मनमर्जी काम करें नौजमान यहां कितने बड़े पहमाने पहमेडिया के लोगों चाप नाकल अगर आपके इंदर खुतारी है बताओ कितने मेरे भाई नोजवान बेरुजगार मैशेजरा हाथ उठागे बताओ मुझे इस देखो यह है राइस्थान की सच्चाई उठागे रखो इनको देखने दो इनके कैमरे देखने हैं पुरा अखारे से करो आप सुना बताओ कि सरकार के परबात किया रहा है और यहां की सरकार इस सरकार की में सुनो यहां की सरकार भृठी कि अजिए इसका पेपर लिग नहीं होता है तो नहीं समाज़ते मैंने कहा ना कि अजिए इसका पेपर लिग नहीं समाज़ते मेरे लोग की रख्षा कैसे करोगे तो कहते हैं कि हम जो नकल करा रहे हैं पुर्डोजे चला दो के साड़े चार साल कहा थे आपको कितनी भरत्या गिना हूं आपको मैं जब उनकी लाएं लगने के लिए गया मुझे होटल सब्ठा के चार दिन के लिए जेल में बंद कर दिया मैं यह का रहा हूँ चार दिन नहीं मुक्ते मंदरी जी चार सो दिन, चार हजार दिन जेल में बंद रखो मेरे लोग एक एक पाई-पाई का हिसाब करेंगे तुर्डोजे जब तक आपके भोज़त है जब तक इन पे किराए का मकान था आज इन पे अपना घर है, आप रूस कहके गए है कि लोगों के महलों से अच्छी होती है अपनी जोपनी जोपनी में आप मालिक होते हो, उनके दर्वाजे जाओगे, उनके पीछे खरे होंगे, उनके पिछलकों बनोगे, उनका राज लोगे तो आपके हातों में, आपके इससे में क्या अगा सोच प Angebijn ने ये भी कहा, और फिर गाराम साब जाह करते थे कि जब बोगतो फूललों कि तो फूललों की सरकार आएगी जब फूललों की सरकार आएगी तो वो अपने लोगों थाकतर मनाएंगे, रुजगार देंगे, आप पंजे वालों की सरखार रहेगी पंजे वाले को रोजगार देंगे राश्रत देंगे अधिकार देंगे आपके साम कायगा आप अपने वालों को वोड़ दोगे तो मैंने पहले भी खाँ कि मांग पत्र बनाके देतो जतने लोग सुते हैं मेरे लोगे तन पे कबड़ा नहीं की दिया तंकारों ने हमें मेरे पिता जी कहा करते थे कि अजमाएवे को अजमाना नहीं चाहिए जिनको अजमा चुके और अजमा के देख चुके की मैंने वहां कहा बादरा में कि अगर आप गलती कर मैठते हो मैं गंदापुर सिंडी में भी कह रहा हूं तो पाक साथ जो खाल होता है कि हमारे लोगों की जो नैज जहना पड़ेगा हमारे लोगों जो रेफ हत्याए होगी जो पूजा भील को टुक्ड़ों में काटा जाए तो उसके जिम्मेदार आप की होंगे इस बात को आप लोग याद रखना न्यक्ति वोट का जिकार जाएक वोत का जिकार आपको वुनामे मुख्ति के लिए मिला है आपивать का प्यायों के बनने के लिए मिला है अगर आप अपनी वोट's प्रयोग गलत कर देते हो तो जो अध्या होगा उसका खामया या आपका बोगतरा पढ़ेगा तो जिम्मcadoरा कि वोट की रख्षा कैसे करनी है जैसे रख्षा करते हैं तो आपकी वोट दूरी सकती नहीं मेरे लोगों कि खोड़े से पैसे सराव यह राशन पर किसी को दे दू यह तो सरकारों को देना ही है कि निकाल लाया हूं परिंदो को पिंजर है आप वस दूर के दिमाग से पिंजरा निकालना बाकी दुनामी पेवसी में आपका अपना मकाना होने के कारण आप लोग रह रहे तो उसक्तमरों से आपको लिखार लाया हूंगा अब बस आपके दिमाग से बात निकालनी है कि जब वोट देखें आप उसकी सरकार बना सकते हो तो अपनी भी बना सकते हो कि टेकरें कि जा नहीं चलेगा नहीं चलेगा लेकिन यहां मेरे लोग दुलाबने छोड़ना नहीं चाहते हैं कार्तिक भील का परिवार तीन महीने सड़क पे थूल ठांता है उसके बच्चे खूल के अंसुल होते हैं क्या जवाब तो मैं उसको परिवार को कि जो जिसके आरोब है वो कंग्रेस का विदायक है इसलिए उसका कुछ नहीं हो सकता तो कानूर गराबर कैसे हुआ मैं मुकेश वाजमी की जिए इनका बेटा हरसाधी पती वाजमी की एक आपका अपना खून आपका भाई हधिकारी उसको एक विदायक जाके पीटता भाई इस तोना से उसके जो है उसके हधिया फैक्चर हो जाती है और उसको मरावा समझ के छोड़ देता है वो तो आपका खून था कि उनसे नहीं मरा इतने लोगों से भी वापका भलसाली खून था वो नहीं मरा आज हो तुने पैरों पर खड़े होने कि रिखती में है वो भी बैड़ में उख जाएगा लेकिन जवाब दो कि एक दिन में उस विदायकी जमानत हो जाती है तो मैं क्या जवाब द के खिराब बोलो विग्यानिक अपना हो यह करने पर उसकी नोपरी चिनली गई और हमारे भाई के रत्या करने के प्रयास करने वाले पर एक दिन में जिमानत तो कानून किसके लिए बराबर हुआ देखो मैं तो आपसे कहना चाहता है अगर आपको गुलामी की जिदगी पस और अगर आप के तरी बेचैनी जटपटाल हो कि यार हम सब को अजमा के देख चुके हैं हमने सब पर बारुसा किया कोई कुछ करता तो है नहीं हमारे लिए लड़ने के लिए तो फिर भी हमारे भाई को आना पड़ता है तो उसको इताकत दे दुश्वारता तो फिर मैं ग गोड़ी से उतारने से पहले मुझे रखने घड़ा छोने पर आपकी अधिया तो बहुत दूर की बादा आपकी तरफ उठाने से पहले भी एक हजार बाद सोचेंगे लोग यह वादिया लिए कभी आप से कोई बाद छुटी कहीं है बताओ